प्याज वाले palak ke pakode की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। सिर्फ पाँच मिनट में आप ये पकौड़े बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, कुरकुरे भी बहुत ज़्यादा हैं। इंस्टेंटली अगर आप इसको बनाकर खाएँगे ना, तुरंत ही खाएँगे तो बहुत ही कुरकुरे लगेंगे, टेस्टी लगेंगे और बहुत हेल्दी भी है। क्योंकि हमने इसको बना रहे हैं पालक के साथ, तो सर्दियों में पालक खूब आती है, सस्ती भी आती है। तो इसकी आप सब्जी बनाइए, आप इसकी पूड़ियाँ बनाइए, रोटियाँ बनाइए, पराठे बनाइए, या फिर इस तरह से आप इसकी पकौड़ियाँ भी बना सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी बनती है। साथ ही प्याज ऐड करके बनाएँगे तो प्याज वाले palak ke pakode बहुत ही कमाल के बनेंगे। तो कैसे बना सकते हैं ये पकौड़े, आइए रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले आपको ले लेनी है पालक। तो पालक मैंने ले ली, ऑलरेडी धोकर रखा है, मोटी मोटी डंठल इसकी हटा दी थी और इसके बाद में एक बंच मैंने पालक ले ली। ग्राम्स के हिसाब से देखेंगे ना तो लगभग 250 ग्राम के करीब पालक होगी, जिसको मैंने इस तरह से काट लिया है। तो चलिए पालक हमारी कटकर तैयार है। अब हम बेसन का घोल बना लेते हैं ताकि हम पकौड़ियां बना पाएं। इसके लिए एक बड़े से बर्तन में हम लेंगे डेढ़ कप के करीब यहाँ पर बेसन। आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं, उससे नापकर आप बेसन ले सकते हैं। और इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है। लाल मिर्च अपने अनुसार आप कम ज्यादा कर सकते हैं, कम तीखा खाते हैं तो कम डालें। दो से तीन हरी मिर्च डालिए और साथ ही एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे और लगभग दो से तीन इंच अदरक का टुकड़ा भी इसमें हम घिसकर डाल देंगे। तो कद्दूकस करके मैंने इसमें अदरक भी डाल दिया है। तो अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जो भी चीजें हम इसमें ऐड कर रहे हैं ना, बिल्कुल आप हूबहू ऐसे ही बनाइएगा, आपके पकौड़े भी ना बहुत ही टेस्टी बनेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसमें ऐड करेंगे और इसका गाढ़ा घोल बनाकर तैयार करेंगे। उसके बाद में हम इसमें पानी ऐड करेंगे और जो हमारा घोल बनकर तैयार होगा ना, तो उसके बाद में उसको हम फेंटेंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक इसको हमें फेंटना होगा, तभी आपके पकौड़े बहुत फूले फूले टेस्टी और एकदम कुरकुरे बनेंगे। तो हमें यहाँ पर ना इसमें इस बैटर के अंदर कोई भी तेल वगैरह कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है। ना ही हम सोडा ऐड करेंगे, ना ही हम इसमें गर्म तेल ऐड करेंगे, फिर भी हमारे जो पकौड़े हैं ना बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी ट्रिक यही है फ्रेंड्स कि जब भी हम पकौड़े बनाते हैं तो बेसन के जो घोल हम बनाते हैं उसको एक बार में आप पतला ना करें, हमेशा ही ना उसको थोड़ा गाढ़ा रखें, अच्छे से उसको दो से तीन मिनट तक फेंटें और इसके बाद में ना इसमें हम डालेंगे पालक। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें पालक डाल दी है और इसका घोल बनाने में हमें लगभग थ्री फोर कप के करीब पानी लगा है। और अब इसमें हम पालक मिक्स कर देंगे। पालक भी आपको बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करनी है, आप देख सकते हैं। तो बस इतनी ही हम इसमें पालक ऐड करेंगे। तो लगभग 200 से 250 ग्राम के करीब हमने इसमें पालक ऐड कर दी है। अब अगर आप चाहें तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं, बिल्कुल आपके ऊपर डालना ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो प्याज डालें तो प्याज वाले palak ke pakode बन जाएँगे। तो प्याज डाल देंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो हम इसमें एक प्याज को ना मैंने छील कर और लंबा लंबा काट लिया है, पतला पतला काट लिया है इस तरह से, तो वो मैं डाल रही हूँ। तो पालक को भी मैंने यहाँ पर लंबा लंबा काटा था, इसलिए मैंने इसमें प्याज को भी लंबाई में काट कर ही डाला है। आप चाहें तो छोटा छोटा काट कर भी डाल सकते हैं और स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं या फिर ना डालें, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनते हैं पकौड़े। अब इसमें हम ऐड करेंगे यहाँ पर हाफ़ टी स्पून के करीब गार्लिक पेस्ट। तो लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, आप फ्रेश गार्लिक को कूट कर या फिर कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। लगभग सात से आठ कलियाँ ले लीजिएगा लहसुन की और उसको अच्छे से कूट कर क्रश करके आप डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक डाल दिया। एक बात का ध्यान रखिएगा, पालक थोड़ी सी नॉन खरी होती है, यानी कि उसमें हल्का सा सॉल्टीनेस होती है, तो नमक आप इसमें कम ही डालिएगा। तो बस सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया। यहाँ पर हमारा घोल बनकर तैयार है। दूसरी तरफ़ मैंने सरसों के तेल को ना गर्म होने के लिए रख दिया है, तो फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम हाई रखा है। मीडियम हाई फ्लेम पर यहाँ पर हम पकौड़ों को डाल देंगे। छोटे छोटे पकौड़े इस तरह से हम डाल देंगे और शुरुआत के ना लगभग एक से डेढ़ मिनट तक पकौड़ों को इसी तरह से ऑयल में डले रहने दीजिएगा। इसको बिल्कुल आपको टच नहीं करना है, छेड़ना नहीं है। और नीचे से जब ये ना सिकने लगेंगे इसके बाद ही आप इसको फ्लिप करिएगा, यानी कि टर्न करिएगा। ये देखिए अभी ये नहीं छुट रहे हैं, लगभग एक मिनट के बाद में इजीली आप इसको टर्न कर पाएँगे। ये देखिए हमारे नीचे से पकौड़े सिकने लगे हैं, अब इसको इजीली आप इस तरह से टर्न कर सकते हैं। तो बीच बीच में आप चाहें तो कोई दूसरा काम भी कर सकते हैं, इनको इसी तरह से सिकने दीजिए और बीच बीच में आप इसको हिलाते रहिएगा। बस इनमें जब लाइट गोल्डन कलर आ जाएगा इसके बाद में पकौड़ों को हम बाहर निकाल लेंगे। और आप इसको किसी भी एब्जॉर्बेंट पेपर पर या फिर टिश्यू पर निकाल सकते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो पूरा की पूरा एब्जॉर्ब हो जाए। और ये देखिए हमारे जो palak ke pakode हैं बहुत ही कुरकुरे बने हैं, बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं देखने में। तो इस तरह से शाम के वक्त आप इसको चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ, किसी के साथ भी बना सकते हैं। और एक बात और फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी टिप मैं आपको दे रही हूँ कि यहाँ पर ये जो palak ke pakode हैं ना, इसको आप कई तरीके से यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे ये पकौड़े जब आपने बनाए हैं ना, तो आप चाहें तो बेसन की कढ़ी में भी आप इनको डाल सकते हैं। जैसे आपने कढ़ी का झोल बनाया, इसके बाद में ना आप इन पकौड़ियों को डाल दीजिए, तो आपकी ना palak ke pakode जो होंगे ना, palak ke pakode वाली कढ़ी बनकर रेडी हो जाएगी। तो बहुत ही टेस्टी लगती है। मैं इसको बिल्कुल ऐसे ही यूज़ करने वाली हूँ, कढ़ी बनाऊँगी जिसकी रेसिपी बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस वीडियो को आप बिल्कुल सेव कर लीजिए क्योंकि palak ke pakode बहुत ही टेस्टी बनते हैं इस तरह से। तो इसको आप चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ, किसी के साथ भी आप खाइए शाम के वक्त, या फिर नाश्ते में भी सुबह आप खा सकते हैं। आपके घर में मेहमान आ जाए तो सर्दियों में हम सोचते हैं ना क्या बनाया जाए, तो फटाफट से पालक सभी के घर में होती है, मेरे तो, मेरे तो किचन गार्डन में लगी हुई है। तो ये फ्रेश पालक है, आयरन से भरपूर है और बहुत ही अच्छा इसमें, बहुत अच्छे इसमें मिनरल्स होते हैं जिसको कि आपको अपनी सर्दियों के मौसम में ज़रूर खाना चाहिए, आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो बहुत अच्छा हमें आयरन भी मिलेगा, खून बढ़ाएगी ये रेसिपी। तो इस तरह से आप इसको खा सकते हैं। तो बाकी के पकौड़े भी इसी तरह से हम फ्राई करके रेडी कर लेंगे। और इन पकौड़ों को आप सर्दियों के मौसम में तो क्या किसी भी मौसम में बना सकते हैं, क्योंकि पहले तो क्या होता था ना कि सर्दियों के सीज़न में ही हमें पालक अवेलेबल हो पाती थी, पर आजकल तो लगभग हर सीज़न में मिल ही जाती है। तो इन पकौड़ों को आप किसी भी सीज़न में बना सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने पालक का यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें धनिया डालकर भी बना सकते हैं। जैसे धनिया अगर आपके पास काफ़ी सारा है तो धनिया प्याज वाले पकौड़े भी बना सकते हैं आप, मेथी के साथ बना सकते हैं, मेथी palak ke pakode या फिर मेथी प्याज के पकौड़े बना सकते हैं, मेथी आलू के पकौड़े, पालक आलू के पकौड़े, तो किसी भी तरह से आप इसको बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमारे बहुत ही टेस्टी कुरकुरे पकौड़े बनकर तैयार है। इसको आप केचप के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए, आपको बहुत ही टेस्टी लगेंगे। कैसी लगी रेसिपी लिखकर ज़रूर बताएं, बनाने के बाद में फीडबैक ज़रूर दें। Thank you so much for watching, bye.